नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP PGT 2022 इतिहास Practice set 130 में, जिसकी संभावित डेट परीक्षा की नवंबर में होने वाली है। और ये जो है परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न है इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला वीडियो यानी एक सौ उनतीस तक Practice सेट देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP PGT इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला इसमें क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय नेताओं में से कौन एक ब्रिटिश द्वारा इंडियन सिविल सर्विस से बर्खास्त किया गया था? तो यहां पर पूछा जा रहा है कि भारतीय नेताओं में से कौन एक जो है ब्रिटिश द्वारा Indian civil service, Indian civil service से बर्खास्त किया गया था। ऑप्शन यहां पर दिया है सुरेंद्रनाथ बनर्जी, सुभाष चंद्र बोस, सत्येंद्रनाथ टैगोर और आरसी दत्त। तो यहां पर क्या आंसर होगा आपका? इंडियन सिविल सर्विस से बर्खास्त किया गया था। जल्दी से आप लोग आंसर लगाइए, इसका क्या होगा इसका आंसर। हाँ, इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, सुरेंद्र नाथ बनर्जी। इसका जो राइट आंसर होगा वह है सुरेंद्र नाथ बनर्जी। क्वेश्चन नंबर दो है, शब्द इंपीरियल प्रेस प्रेफरेंस, इंपीरियल प्रेफरेंस का प्रयोग किया जाता था। ये शब्द है इंपीरियल प्रेफरेंस का प्रयोग किया जाता था, किसके लिए किया जाता था ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन में। पहला ऑप्शन देखिए, भारत में ब्रिटिश आयातों पर दी गई विशेष रियायतों के लिए, या ब्रिटिश नागरिकों द्वारा किए जा रहे प्रजातीय भेदभाव के लिए, या ब्रिटिश हित के लिए किए जा रहे भारतीय हित के दमन के लिए, या भारतीय रियासतों के राजाओं पर ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंटों को दी जा रही तहरीज के लिए। इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, इंपीरियल प्रेफरेंस का प्रयोग किया जाता था किसके लिए? भारत में ब्रिटिश आयातों पर दी गई विशेष रियायतों के लिए, विशेष रियायतों के लिए, यानी ए आपका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर तीन है, कथन कारण से लॉर्ड लिनलिथगो ने 1942 के अगस्त आंदोलन की सिपाही विद्रोह के बाद सर्वाधिक गंभीर विद्रोह कहा था। विद्रोह के बाद जो है सर्वाधिक गंभीर विद्रोह कहा था, ये जो है आपका कथन है। और कारण दिया है कुछ क्षेत्रों में किसान व्यापक जन आंदोलन में उठ खड़े हुए थे। तो देखिए दोनों सही है, ए भी सही है, आर भी सही है, और आर जो है ए की सही व्याख्या भी करता है। तो कुछ क्षेत्रों में किसान जो व्यापक रूप से जन आंदोलन आंदोलन के लिए उठ खड़े हुए थे, सही है, और इसकी व्याख्या भी करता है ये। तो इसमें आपका दोनों सही है और एक ही सही व्याख्या आर भी है, तो इसका राइट आंसर आपका ए होगा। इसमें क्या होगा? राइट आंसर ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर चार है, अखिल भारतीय राजनीति में गांधी जी का पहला साहसिक कदम था। अखिल भारतीय राजनीति में गांधी जी का पहला साहसिक कदम क्या था? असहयोग आंदोलन, रोलेट आंदोलन, डांडी यात्रा या चंपारण आंदोलन। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, चंपारण आंदोलन। 1917 में शुरू किया गया था चंपारण आंदोलन। कब? 1917 में। 1917 में। क्वेश्चन नंबर पाँच है, कांग्रेस की प्रार्थना और याचिका की नीति अंतोगत्वा समाप्त हो गई, किसके नेतृत्व में समाप्त हुई थी, ये पूछा जा रहा है। कांग्रेस की प्रार्थना और याचिका की जो नीति थी अंतोगत्वा समाप्त हो गई, किसके नेतृत्व में समाप्त हुई थी? अरविंद घोष के नेतृत्व में, या बाल गंगाधर तिलक के नेतृत्व में, या लाला लाजपत राय के नेतृत्व में, या महात्मा गांधी के नेतृत्व में। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, बाल गंगाधर तिलक के नेतृत्व में। किसके नेतृत्व में? बाल गंगाधर तिलक के नेतृत्व में। इस वीडियो में आपको जो है आधुनिक भारत का ऐतिहासिक का क्वेश्चन ही है आज के वीडियो में। क्वेश्चन नंबर छह पर आते हैं, सुमेलित करने वाला है, तो चलिए इसको सुमेलित करते हुए हैं। सूची फर्स्ट, सूची सेकेंड को। श्यामजी कृष्ण वर्मा, इनकी क्या है ये? श्यामजी कृष्ण वर्मा किसके संस्थापक थे ये? इंडियन सोशियोलॉजिस्ट, ए का टू, ए का टू। मैडम भीखाजी कामा, ये लिखी थी द तलवार, बी का थ्री। एनी बेसेंट कॉमनवेल्थ ये है, अरविंद घोष वंदे मातरम, ये है इनकी रचना है। इसमें आपका राइट आंसर ए वाला ऑप्शन आपका सही बैठता है, ए इसका राइट आंसर होगा सुमेलित करने वाले का। क्वेश्चन नंबर सात पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर सात है, 1935 ईस्वी के भारत सरकार अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी एक विशिष्ट युक्ति नहीं है या विशेष युक्त नहीं है? तो 1935 के भारत सरकार अधिनियम के निम्नलिखित में से कौन से एक वैशिष्ट युक्त नहीं है? दिया इसमें केंद्र के साथ ही साथ राज्यों में द्वंद्व शासन, द्विसदनीय विधान मंडल, प्रांतीय स्वतंत्रता, एक अखिल भारतीय एक अखिल भारतीय संघ। इसमें से कौन सही नहीं ये पूछा जा रहा है 1935 अधिनियम के बारे में। इसमें आपका राइट आंसर ए वाला सही है, केंद्र के साथ ही राज्यों में भी द्वंद्व शासन की ये व्यवस्था सही नहीं है, तो इसका राइट आंसर ए सही होगा इसमें। इसके अलावा 1935 के अधिनियम द्विसदनीय मंडल था, ये तो सही है, प्रांतीय स्वतंत्रता ये भी सही है, एक अखिल भारतीय संघ की स्थापना ये भी सही है, तीनों सही है। 1935 के अधिनियम के अंतर्गत आते हैं, लेकिन केंद्र के साथ राज्यों में द्वंद्व शासन की व्यवस्था नहीं थी, केवल केंद्र में थी, राज्यों में नहीं थी। तो यहाँ दोनों दे दिया है द्वंद्व शासन, तो ये युक्ति जो है ये वाला ऑप्शन आपका सही नहीं है, तो ए इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं, आठ नंबर देखिएगा, 1943 में आज़ाद हिंद फौज यानी आईएनए इंडियन नेशनल आर्मी अस्तित्व में आई, कहाँ पर आई थी 1943 में? ये पूछा जा रहा है कि 1943 में आज़ाद हिंद फौज आईएनए अस्तित्व में आई थी कहाँ पर? जापान में, सिंगापुर में, तत्कालीन वर्मा में या तत्कालीन मलया में? कहाँ पर अस्तित्व में आई थी ये आज़ाद हिंद फौज पूछ रहा है, तो ये आई थी कहाँ पर? जापान में। इसका राइट आंसर ए होगा, जापान। क्वेश्चन नंबर नौ पर आते हैं, भारत के विभाजन के विकल्प के रूप में गांधी जी ने माउंटबेटन को सुझाया था कि वे क्या सुझाया था भारत के विभाजन के विकल्प में गांधी जी ने माउंटबेटन को कि वे, पहला देखिए ऑप्शन दिया है स्वतंत्रता प्रदान करने के कार्य को स्थगित करें, बी ऑप्शन दिया है जिन्ना को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करें, सी ऑप्शन दिया है नेहरू और जिन्ना को साथ साथ सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करें, और डी ऑप्शन दिया है सेना को कुछ समय के लिए अधिकार ग्रहण करने के लिए आमंत्रित करें। इसमें आपका राइट आंसर क्या होगा? तो वह है बी आपका राइट आंसर होगा, जिन्ना को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करें। ये सुझाव दिया था महात्मा गांधी ने किसको? लॉर्ड माउंटबेटन को, भारत विभाजन के संबंध में। तो बीस का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं, त्रिपुरा की देसी रियासत स्वतंत्रता आंदोलन में बीसवीं सदी के आरंभ में शामिल हुई क्योंकि, क्यों की शामिल हुई, ये आंसर पूछा जा रहा है। त्रिपुरा की जो देसी रियासत थी स्वतंत्रता आंदोलन के बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में शामिल हुई थी, क्योंकि ऑप्शन देखिए यहाँ पर दिया है, त्रिपुरा के राजा हमेशा ब्रिटिश विरोधी रहे, या बंगाल के क्रांतिकारी त्रिपुरा में आश्रय लिए हुए थे, या राज्य की जनजातियां घोर रूप से स्वतंत्रता प्रेमी थी, या पहले से कुछ समूह जनपद एवं उसके रक्षक ब्रिटिश के खिलाफ लड़ रहे थे। इसमें आपका जो राइट आंसर होगा वह है आपका डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। पहले से ही कुछ समूह राजपद और उसके रक्षक ब्रिटिश के खिलाफ लड़ रहे थे, इसलिए बीसवीं सदी के प्रारंभ में शामिल होता स्वतंत्रता आंदोलन में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आते हैं। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात महात्मा गांधी ने प्रथम सफल सत्याग्रह आरंभ किया। कहां से किए थे ये? चौरी चौरा, चंपारण, डांडी या बारदोली से। तो दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात महात्मा गांधी ने सफल जो है सत्याग्रह किए थे। सबसे पहले कहाँ से किए थे ये पूछा जा रहा है, तो ये किए थे सबसे पहले चंपारण में। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, चंपारण। तो गांधी जी, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि गांधी जी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से वापस आए थे भारत में और 1917 में जो है इन्होंने बिहार के चंपारण में सत्याग्रह आह्वान किए थे और ये आह्वान था नील बगान मालिकों के विरुद्ध, नील मालिकों के नील नील बगान मालिकों के विरुद्ध था ये चंपारण में। क्वेश्चन नंबर बारह है, अध्यक्षीय संबोधन के समय जिसे कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की वे थे। अध्यक्षीय भाषण के समय तो महात्मा गांधी, अबुल कलाम आजाद, जवाहरलाल नेहरू या सुभाष चंद्र बोस। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, सुभाष चंद्र बोस। तो सुभाष चंद्र बोस जो है 1938 में हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे, हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता में, और इसी अध्यक्षता में उन्होंने हिंदी के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की थी। तो ये थे कौन? सुभाष चंद्र बोस। इसमें आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आते हैं। भारतवर्ष के विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित में से किस एक प्रांत ने एक संयुक्त स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी? बंगाल, पंजाब, असम या बिहार। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, पंजाब। तो भारतवर्ष के विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित में से किस एक प्रांत ने एक संयुक्त स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी? तो वो था पंजाब। इसका राइट आंसर ए सही होगा, पंजाब।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत के विभाजन का बाल्कन प्लान उपज थी, बाल्कन प्लान उपज थी। डब्ल्यू चर्चिल के मस्तिष्क की, एम ए जिन्ना के मस्तिष्क की, लॉर्ड माउंटबेटन के मस्तिष्क की या बीपी मे, मेनन के मस्तिष्क की। इसमें आपका राइट आंसर क्या होगा? तो वह है सी आपका आंसर होगा लॉर्ड माउंटबेटन के मस्तिष्क की। भारत के विभाजन का बाल्कन प्लान उपज थी किसकी? लॉर्ड माउंटबेटन के मस्तिष्क के। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह शुरू करने से पहले आपको बता दें कि इस चैनल के नीचे देख रहे हैं एक थैंक्स का इस तरह बना होगा, थैंक्स इस तरह, तो उसको आप लोग जो है अगर चैनल में सहयोग करना चाहते हैं तो इसके माध्यम से सहयोग कर सकते हैं ताकि चैनल बरकरार रहे। थैंक्स का ऑप्शन आपको नीचे दिया होगा, जहाँ पर लाइक कमेंट कमेंट लाइक का जो बटन होगा, डिसलाइक का उसके बगल में इस टाइप से प्रकृति बना चित्र इसका बना होगा प्रतीक। तो इसमें आप लोग सहयोग करना चाहते हैं चैनल के नाम से तो सहयोग कर सकते हैं। हाँ चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह है। इसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दिया है सरोजिनी नायडू कांग्रेस के अध्यक्ष होने वाली प्रथम महिला थी, इसे विचार करना और नीचे आपको आंसर बताना है। तो प्रथम महिला नहीं थी सरोजिनी नायडू, इनसे पहले एनी बेसेंट बनी थी उन्नीस सौ सत्रह में और सरोजिनी नायडू बनी थी उन्नीस सौ पच्चीस में, ये तो गलत है। दूसरा दिया सी आर दास ने जब कांग्रेस के रूप में कार्य किया तो वे जेल में थे, तो ये तो सही है। सी आर दास ने जब कांग्रेस के रूप में कार्य किया तो वे कहाँ पर थे? जेल में थे। तीसरा दिया है एलन ऑक्टेवियन ह्यूम प्रथम ब्रिटिश नागरिक थे जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने, तो ये तो कभी अध्यक्ष बने ही नहीं थे, महासचिव थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। अध्यक्ष तो वोमेश चंद्र बनर्जी बने थे पहले, तो ये अध्यक्ष कभी नहीं बन पाए, ये महासचिव बनाए गए थे और ये संस्थापक भी थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, तो ये गलत है। चौथा देखिए दिया है अल्फ्रेड वेब अठारह सौ चौरानवे में कांग्रेस के अध्यक्ष थे, तो ये तो सही है, कांग्रेस के अध्यक्ष थे अल्फ्रेड वेब अठारह सौ चौरानवे के कांग्रेस अधिवेशन के। तो दो और चार इसमें आपका सही होगा, तो इसका राइट आंसर बी सही है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी, हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी काली कोठरी घटना के बाद, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद, या अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद, या बंगाल के विभाजन के बाद। तो हंटर आयोग की नियुक्ति कब की गई थी? तो ये की गई थी जलियांवाला बाग के हत्याकांड के बाद, जलियांवाला बाग के हत्याकांड के बाद बाद। तो हंटर कमीशन की अगर नियुक्ति पूछेगा, गठन कब किया गया था, तो एक अक्टूबर एक अक्टूबर याद रखिएगा 1919 में। और जलियांवाला बाग हत्याकांड कब घटी थी? जलियांवाला बाग तो 13 अप्रैल 1919 को ये घटना घटी थी। हाँ, इसके लिए हंटर आयोग अगर पूछेगा गठन तो 1 अक्टूबर 1919 का हंटर आयोग का गठन किया गया था। तो इसमें आपका बी राइट आंसर होगा। इसमें क्वेश्चन नंबर 17 है, 1920 के अहमदाबाद अधिवेशन में निम्नलिखित नेताओं में से किसने संपूर्ण स्वराज्य को कांग्रेस का लक्ष्य मनाने का प्रस्ताव रखा? अबुल कलाम आजाद, हसरत मोहानी, जवाहरलाल नेहरू या मोहनदास करमचंद गांधी। तो इसमें आंसर क्या होगा कि 1920 के अहमदाबाद अधिवेशन में निम्नलिखित नेताओं में से किसने संपूर्ण स्वराज को कांग्रेस का लक्ष्य बनाने का प्रस्ताव रखा था? तो ये प्रस्ताव रखे थे हसरत मोहानी। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, हसरत मोहानी ने। क्वेश्चन नंबर 18 पर आते हैं। निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध चटगांव शस्त्रागार धावे को आयोजित किया था? तो किसने जो है प्रसिद्ध चटगांव शस्त्रागार धावे को आयोजित किया था? लक्ष्मी सहगल, सूर्यसेन, बटुकेश्वर दत्त या जे एम सेन गुप्ता। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, सूर्य सेन ने। सूर्य सेन ने चटगांव। तो ये चटगांव जो हुआ था अप्रैल 1930 में। क्वेश्चन नंबर 19 पर आते हैं। सन 1908 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक लंदन शाखा स्थापना हुई थी, किसकी अध्यक्षता में हुई थी ये पूछा जा रहा है। 1908 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक लंदन में शाखा स्थापित हुई थी, किसकी अध्यक्षता में यह शाखा स्थापित हुई थी? यह आगा खां की अध्यक्षता में, अमीर अली की अध्यक्षता में, लियाकत अली खां की अध्यक्षता में या एम ए जिन्ना के अध्यक्षता में। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा अमीर अली की अध्यक्षता में। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अमीर अली की अध्यक्षता में 1908 में लंदन में एक जो है मुस्लिम लीग की शाखा स्थापित हुई थी। क्वेश्चन नंबर 20 है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ उनतालीस में, निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ उनतालीस में Bharat Praja Mandal All India States People's Conference की अध्यक्ष थे? जयप्रकाश नारायण, जवाहरलाल नेहरू, शेख अब्दुल्ला या सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, जवाहरलाल नेहरू। तो निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ उनतालीस में भारत प्रजामंडल के अध्यक्ष थे? भारत प्रजामंडल या इंग्लिश में दिया है All India States People Conference के अध्यक्ष कौन बनाए गए थे या बने थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो बीस का राइट आंसर होगा। ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।